हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि फ्रैक्शंस को ascending ऑर्डर या descending ऑर्डर, मतलब बढ़ते हुए क्रम में या घटते हुए क्रम में कैसे जमाया जाए, राइट। uh, ऐसे क्वेश्चंस बहुत सारे एग्जाम्स में रेगुलरली पूछे जाते हैं जहां पर आपको फ्रैक्शंस को uh, बढ़ते हुए क्रम में या घटते हुए क्रम में ascending ऑर्डर या descending ऑर्डर में अरेंज करना होता है। कई बार डेटा इंटरप्रिटेशन में भी आपको uh, uh, इस कॉन्सेप्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो इस सेशन में हम डिटेल में डिस्कस करते हैं कि फ्रैक्शंस को ascending ऑर्डर या descending ऑर्डर में कैसे अरेंज किया जाए। ओके, नाउ सबसे पहले हम बात करेंगे प्रॉपर फ्रैक्शन की। प्रॉपर फ्रैक्शन का मतलब जब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा हो, राइट। प्रॉपर फ्रैक्शन जहां पर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा हो, जैसे टू बाय थ्री या चार बाय पांच हम कह सकते हैं, या मे बी आठ बाय ग्यारह। इन सब जगह जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से छोटा है, ठीक है। तो उस उन केसेस में जबकि न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है या प्रॉपर फ्रैक्शंस के केसेस में हम कैसे कंपेयर करें आ, दो फ्रैक्शंस के को लेकर के कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, पहले हम वो देखते हैं। सबसे पहले सपोज मैं कोई भी एग्जांपल लेती हूँ यहाँ पर फाइव बाय एट और सेवन बाय ट्वेल्व। ओके, सबसे सिंपल मेथड क्या है कि आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लो, राइट। जैसे पांच इधर है, बारह यहाँ पर है, तो फाइव इंटू ट्वेल्व आप इधर लिखिए, शुरुआत इधर से करिए, और एट इंटू सेवन यहाँ पे लिख दिया। Now five into twelve is sixty, eight into seven is fifty six. Now sixty बड़ा है फिफ्टी सिक्स से, इसका मतलब फाइव बाई एट जो है वो सेवन बाई ट्वेल्व से बड़ा है, राइट। तो इन दोनों में हमने कंपैरिजन किया कि कौन सा बड़ा है। फाइव बाई एट जो है वो सेवन बाई ट्वेल्व से बड़ा है। मल्टीप्लिकेशन जो आप कर रहे हैं, इधर का न्यूमरेटर इधर का डिनोमिनेटर और इधर का डिनोमिनेटर उधर का न्यूमरेटर, वो इसी तरह से होना चाहिए। और भी अगर हम एग्जाम्पल लें, suppose maybe seven by ten and maybe eight by से fifteen. Okay, so seven into fifteen करिए एंड यहाँ पर टेन इंटू एट, ठीक है। तो ये हुआ हंड्रेड एंड फाइव, ये हुआ एटी, दैट मीन्स ये बड़ा है। और भी बहुत सारे ले सकते हैं आप, nine by fifteen and maybe three by nine by से सिक्सटीन, थ्री बाय से seven. So nine into seven that is sixty three and sixteen into three forty eight, that means this one is bigger. Okay, so this is the simplest way. सबसे आसान तरीका है कि आप अगर छोटे नंबर है, सी अगर बहुत बड़े बड़े नंबर है, थ्री डिजिट नंबर है, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जो हम कर रहे हैं वो थोड़ा डिफिकल्ट होगा, टाइम कंज्यूमिंग होगा। लेकिन अगर छोटे छोटे नंबर है जैसे कि यहाँ पर है, तो आप फटाफट से क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लीजिए कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है और कौन सा छोटा।
उसके बाद दूसरा मेथड, जैसे हमारे पास दो फ्रैक्शन है, मे बी जैसे two by three and maybe three by four, maybe four by five, maybe six by seven, ठीक है। अब जब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में डिफरेंस सेम है, हम यहाँ पर प्रॉपर फ्रैक्शन की ही बात कर रहे हैं, सारे प्रॉपर फ्रैक्शंस हैं, मतलब कि न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर से छोटे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए difference between numerator and denominator क्या है, वन, यहाँ पर भी वन, यहाँ पर भी वन और यहाँ पर भी वन। तो आप क्या कर सकते हैं, बहुत इजीली आप कह सकते हैं कि ये जो है वो सबसे छोटा है, ये वाला फ्रैक्शन सबसे छोटा है, ये सबसे बड़ा है। कैसे कह सकते हैं, जब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के बीच में डिफरेंस सेम हो तो वो नंबर जिसका न्यूमरेटर बड़ा है वो नंबर बड़ा होगा या वो फ्रैक्शन बड़ा होगा। अब इन दोनों में अगर हम बात करें तो तीन जो है वो दो से बड़ा है, इसलिए ये फ्रैक्शन इससे बड़ा है। इन दोनों में अगर हम बात करें तो फोर जो है वो थ्री से बड़ा है, इसलिए ये बड़ा है, ये फ्रैक्शन बड़ा है। इसी तरह से इन दोनों की अगर हम बात करें तो जो सिक्स है वो फोर से बड़ा है, इसलिए six by seven four by five से बड़ा है। So this is already in ascending order, ये पहले से ही ascending ऑर्डर या बढ़ते हुए क्रम में है, ठीक है। तो जब भी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के बीच में डिफरेंस सेम हो तो इस तरह से आप आ, लिख सकते हैं और ये वाला जो मेथड है वो यूज कर सकते हैं। ऐसा जरूरी नहीं कि डिफरेंस हमेशा एक ही हो, डिफरेंस ज्यादा भी हो सकता है। मे बी जैसे two by five, maybe three by और या फोर बाय सेवन, इन दोनों केसेस में डिफरेंस थ्री है, ठीक है। लेकिन ये नंबर और ये न्यूमरेटर बड़ा है, इसलिए फोर बाय सेवन जो है वो टू बाय फाइव से बड़ा होगा। इस केस में अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई भी करेंगे तो भी सेम ही आंसर आएगा, राइट। ये फोर्टीन हुआ, चौदह, और ये ट्वेंटी हुआ, इसका मतलब फोर बाय सेवन जो है वो बड़ा है। सो ये हुआ दूसरा सिंपल मेथड। जब डिफरेंस सेम हो दो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, दो फ्रैक्शन के बीच में, तो उन दोनों फ्रैक्शन में से वो फ्रैक्शन बड़ा होगा जिसका न्यूमरेटर बड़ा है, ओके। उसके बाद अगर समझो, जैसे मैंने आपको बताया कि डिफरेंस अगर सेम है तो जिस नंबर का न्यूमरेटर बड़ा है वो नंबर बड़ा होगा। अब जैसे मेरे पास है एक नंबर टू बाय थ्री और एक है समझो फाइव बाय सेवन। अब यहाँ डिफरेंस चल रहा है वन, यहाँ डिफरेंस चल रहा है टू। नाउ किसी भी फ्रैक्शन को हम उसका इक्विवेलेंट दूसरा फ्रैक्शन भी बना सकते हैं। कैसे कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को हम सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर लें। मतलब मैं कह सकती हूँ कि टू बाय थ्री है और फोर बाय सिक्स है, दोनों सेम ही होंगे, ठीक है, क्योंकि मैंने न्यूमरेटर को भी दो से मल्टीप्लाई कर दिया, डिनोमिनेटर को भी दो से मल्टीप्लाई कर दिया। ना टू बाय थ्री को मैं फोर बाय सिक्स भी लिख सकती हूँ। अब यहाँ पर देखिए दो का डिफरेंस हुआ और यहाँ पर भी दो का ही डिफरेंस है, ठीक है। अब जब दोनों जगह दो दो का डिफरेंस है, इसका मतलब जिस नंबर का न्यूमरेटर बड़ा है वो नंबर बड़ा होगा या वो फ्रैक्शन बड़ा होगा। तो इसका मतलब फाइव बाय सेवन जो है वो फोर बाय सिक्स से बड़ा होगा और फोर बाय सिक्स और टू बाय थ्री एक ही बात है, राइट। तो इसका मतलब फाइव बाय सेवन जो है वो टू बाय थ्री से बड़ा होगा। इसी तरह से अगर मैं और ले लूं, थ्री बाय फाइव है और मे बी फाइव बाय सेवन है, ठीक है, यहाँ पर डिफरेंस दो है, यहाँ डिफरेंस दो है। ठीक है, तो यहाँ पर तो फाइव बाय सेवन ही बड़ा होगा। अगर मैंने थ्री बाय फोर लिया, अब यहाँ पर डिफरेंस वन है। अब इस डिफरेंस वन को अगर डिफरेंस टू करना है तो मुझे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये कितना हो जाएगा सिक्स बाय एट। अभी यहाँ भी डिफरेंस टू है, यहाँ भी डिफरेंस टू है, पर न्यूमरेटर इसका बड़ा है इसलिए सिक्स बाय एट बड़ा होगा, और सिक्स बाय एट और थ्री बाय फोर एक ही बात है इसलिए थ्री बाय फोर बड़ा होगा। इसका मतलब three by four five by seven से बड़ा है। ठीक है, बहुत सिंपल है। इसके आगे चलते हैं। अब अगर रैंडम डिफरेंस कुछ भी है, कोई भी डिफरेंस है, मे बी यहाँ पर दो का डिफरेंस है और मे बी यहाँ पर तीन का डिफरेंस है, आप क्या करिए, इसका जो डिफरेंस है टू और इसका जो डिफरेंस है थ्री, इसके डिफरेंस से इसके न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करिए और इसके डिफरेंस से इसके न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करिए, राइट। जैसे तीन इंटू तीन नौ और इसका डिफरेंस है टू इंटू फोर एट। ओके, कौन सा नंबर बड़ा है? नौ बड़ा है, इसका मतलब थ्री बाय फाइव जो है वो बड़ा है। क्रॉस मल्टीप्लाई करके वेरीफाई भी कर सकते हो, ट्वेंटी वन एंड ट्वेंटी, राइट, इक्कीस और बीस। तो ये बहुत सारे मेथड मैंने आपके साथ में डिस्कस किए, तीन से चार मेथड है, जबकि आप ये बता सकते हैं कि कौन सा फ्रैक्शन छोटा है कौन सा बड़ा है। अब ये क्वेश्चन हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब जैसे यहाँ पर पी क्यू आर एस चार फ्रैक्शन है, चारों के चारों प्रॉपर फ्रैक्शन है, आप देख सकते हैं न्यूमरेटर जो है चारों केसेस में छोटे हैं डिनोमिनेटर से। ठीक है, तो अभी इसमें आप क्या कर सकते हैं, see this is multiple choice question, तो हम क्या कर सकते हैं कि ऑप्शन एलिमिनेट भी कर सकते हैं। अब समझो मैंने पी और क्यू लिया, ठीक है, अभी पी और क्यू, यहाँ देखिए पी जो है वो क्यू से छोटा है और यहाँ जो पी है वो क्यू से बड़ा है, तो हम क्या करते कर सकते हैं, ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं। तो मैं क्विकली इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेती हूँ। ये है सिक्सटी और ये है फिफ्टी सिक्स, इसका मतलब पी जो है वो क्यू से बड़ा है। अब अगर पी क्यू से बड़ा है तो ऑप्शन ए और सी दोनों कैंसिल हो गए, ठीक है, इनफैक्ट ये भी कैंसिल हो गया क्योंकि यहाँ पर जो पी है वो क्यू से छोटा बताया हुआ है, ठीक है, तो तीनों ऑप्शन कैंसिल हो गए, so we are left with B. सिर्फ बी ही एक ऑप्शन बचता है। अब अगर एक ही ऑप्शन बचता है इसका मतलब वही करेक्ट होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, पी जो है वो क्यू से बड़ा है, सबसे बड़ा आर है और क्यू है वो एस से बड़ा है। ये हमने ऑर्डर अरेंज कर दिया और बहुत आसानी से हमने पता कर लिया बिल्कुल एक ही स्टेप में कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा। अगर एक स्टेप और जाना पड़ता तो हम एक स्टेप और देख लेते इन दोनों में से। जैसे सपोज यहाँ पर आर और मे बी हम ऐसा कर सकते हैं पी में कंपेयर कर सकते हैं। जैसे आर तेरह बाय सोलह है, पी फाइव बाय एट है, सोलह पंचे अस्सी और तेरह अट्ठे एक सौ चार, ठीक है, तो तेरह बाय सोलह जो है वो एक सौ चार जो है वो अस्सी से बड़ा है, इसका मतलब तेरह बाय सोलह जो है फाइव बाय एट से बड़ा होगा, ठीक है, मतलब आर जो है वो पी से बड़ा होगा।
तो यहाँ पर हमारा आ रहा है आर जो है वो पी से बड़ा है। तो अगर ये ऑप्शन जो है उसमें पी आर से बड़ा बताया जबकि हमारे हिसाब से आर पी से बड़ा होना चाहिए, तो ये ऑप्शन करेक्ट है। तो इस तरह से आप ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं, मतलब एक एक ऑप्शन को हटा सकते हैं कि ये ऑप्शन हो नहीं सकता, ये ऑप्शन हो नहीं सकता। मतलब कई बार क्या होता है, स्टूडेंट्स पूरी की पूरी कोशिश करते हैं सबको पहले ascending ऑर्डर या descending ऑर्डर में जमाने की कोशिश करते हैं, उसमें कई बार बहुत टाइम चला जाता है। और कंपटीशन में आप जानते हैं कि टाइम जो है वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत कम टाइम में हमें बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। तो इसलिए हम क्या कर सकते हैं कि इस तरह की जो अप्रोच है जहां पर हम ऑप्शन को हटा दें कि भाई ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। जैसे कि मैंने आपको ये बताया, जब मुझे पहले ही पता चल गया P जो है वो Q से बड़ा है, तो जहां पर भी P Q से छोटा बताया मैंने उसको हटा दिया। अब तीन ऑप्शन मेरे एक मतलब कह सकते हैं दस सेकेंड में हट गए और चौथा ही बचा। तो मुझे अब चेक करने की जरूरत ही नहीं कि इसके आगे क्या सीन है। P जो है वो Q से बड़ा है उतना ठीक है, R और S का क्या सीन है वो मुझे पता करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, तीन गलत है तो चौथा ऑटोमेटिकली सही है। ठीक है, तो इस तरह से बहुत फास्ट आप क्वेश्चन कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके प्रैक्टिस करेंगे, काफी सारे फ्रैक्शंस और भी लेंगे और उनमें कंपैरिजन करेंगे और जो तीनों चारों मेथड हमने डिस्कस किए हैं अभी वो सब हम यूज करेंगे, क्योंकि कभी कौन सा मेथड यूज होता है, कभी कौन सा मेथड यूज होता है। ठीक है, तो सब मेथड्स पर आपकी अच्छी ग्रिप होनी चाहिए, अच्छी पकड़ होनी चाहिए। ओके।